नमस्कार दोस्तों आप शिबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों केशे हैं आप शिबी उमीद करते हैं कि भगवान भूलिनात के शिरबाद से आप शिबी बहुत यह अच्छे होंगी दोस्तों हम आप शिबी को बता दें कि कल शिबी के जिवनकाल में दोस्टों जो बड़ी घटना होने वाली है आपने कभी शपने में भी नहीं शोचा था जीहां दोस्टों हम आप शबी को बता दी कि कलशे आप शबी के जिवनकाल में आपका किश्मत का जादू चलने वाला है जीयां दोस्तों और यश्मे आपके किश्मत में आपके नशी में वो चीज मिलने वाली है जिने देख कर शबी लोग जो लोग आपसे जलते थे वो जलते ही रह जाएंगी जियां दोस्तों आपके जलवा कलशे चारों और भी खरने वाला है आप शिबी को बता दी कि दोस्तों जिनके बीजुनकाल में इश्वर का हाथ होता है उनका कोई बाल भी बाका नहीं कर पाता जिनका करम अच्छा होता है उनके शाथ हमेशा इश्वर खड़ा रहता है भली थोड़ा शक कश्ट हो थोड़ी से समझ यह हो लेकिन उनका अंत शब से अच्छा होता है जियां दोस्तों और अब आपका वाश शमे आ गया है जब आप शबी के जिनकाल में खुशियों के दिन शुरू होने वाले हैं जियां दोस्तों आप शबी को बता दें कि कल से आप शबी के जिनकाल की सुब समय प्रारम होने वाले हैं दो दोस्तों आप शबी को बता दें कि याश में आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बेहद ही जरूरी होगा, दो जिहां दोस्तों आप शबी को बता दें कि यहां बातें शब कोई नहीं बताता है, जिहां दोस्तों इसलिए आज के इस वीडियो को आप भूल कर भी मिशना करें और ने शुरू से लेकर अंतर तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा दोस्तों बहुत दिन होगे जब आप अपने जुनकाल में दुख को जिलते आ रहे हैं जब आप अपने जुनकाल में कभी सुक को नहीं देखे हैं दोस्तों बहुत दिन एशिय आपके जुनकाल में भी चिलने पड़े हैं दोस्तों बहुत दिन एशिय आपने अपने जुनकाल में सहे हैं जब दोस्तों आपके अपने ही लोग आपके दुश्मन बनते गए हैं दोस्तों आपने बहुत एशिय दिन देखे हैं जहां पर आपको कई परकार की मुश्यपतों का श्यामना करना बताते हुए हमें अतियंत प्रश्मता हो रहे हैं दोसूं। आपके जूनकाल में खुश्यों की बहुंचार आने वाली है। इश्वर का शिर्वाद अकशवी के जूनकाल में आकिर आही गया। जियां दोसों इशली दोसों वो कहते हैं कि भगवान के घर दे है लेकिन अंदिर नहीं आप अपने जुनकाल में कर्म करिये उश्च का फल अवश्य प्राप्त होता है और दोसों एश्मे घरों के इस्तिय शाक्छात यही दर्शा रही है कि आपके कर्मों का ही फल पाने का श ने कर्शान दिखना चाए ठी जो लोग आपको हमेशा नुक्षान करना चाहते थी दोस्वं उन शबी के आँखों में अश्मी दुखा यह ज़िश होंगे जे दोस सुवं हम आप शिवि के जुनकाल की हर वह चीजश आपको मिलने वाली हैं जिन के लिए आप पिछले कईश में से तड़ब रहे थे दोस्तों यूँ कहें तो दोस्तों आप शिवी का अब ओहत जिंदगी बनने वाली है जिन में आपको शिर्प खुशिया ही खुशिया मिलने वाली है दोस्तों गम का कोई भी ठिकाना नहीं रहेगा जे दोस्तों दरशल दोसों हम आप शिवी को बिदा दें कि शाक्षा महादेव का शिरवाद अब आप शिवी के शर पर आने वाले हैं कल से दोसों आप शिवी के जुनकाद में श्वेंग देवों के देव महादेव के शिरवाद शिवी का जिवन बदनने वाले हैं श्वेंग महादेव आप शिवी के भागे में इतने बड़े चमतकार करने वाले हैं कि दोसों देखने वालों का नजरिया ही बदल जाएगा जिया दोसों, हम आप शिवी को बतादें कि यश्य में आप शिवी के कुंडली में बहुती बड़े अच्छे परिवर्तन होने वाले हैं, बहुती शिवी को बतादें कि कल शिवी के कुंडली में शिवी के कुंडली में शिवी के कुंडली में चार अस्तानों में आने वाले ह दोस्तों साक्षात के दार योग भगवान भूलिनाथ से शंबन रखता है जी दोस्तों और शाक्षात आप शिवी के जुनकाल में अब भगवान भूलिनाथ बहुती बड़ी चमतकार करने वाले हैं जिन से दोस्तों आप शिवी का जीवन बदल जाएगा जिहां दोस्तों कल से आप शिभी को अपने जुन काल में कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-क करते हैं कि आज के वीडियो को आप भूल कर भी मिशमत की जिएगा ज्य क्योंको अगर आज़के वीडियो को नजरन्दाज कर देंगे तो दोसुत आप जाने अन्जाने अपने किष्मत को ही खोधेंंगी और दोसुत ज्यादा आप अपना जीवन काल में पस्खाण 궁 जो लोग हमेशा अपनों के लिए जान निशावर कर देते हैं जे दोसों और शिप्रकार की शवी आपके भी जो उनकाल की है जे दोसों आप शिपी का शदवाव शबी लोगों से बिल्कुल ही अलग है जहां शबी लोग अपने पेट भरने के लिए किशी और के खाने तक छिन लेते हैं लेकिन दोसों वही आपका शवाव उनसे विपरित दोसों आप किशी की भूक मिटाने के लिए अपने खाने तक किशी और को दे देंगी दोसों यही कर्म यही शदवाव आप शिपी को इश्वर की और सबसे ज़्यदा जुड़ता है और दोसों हमेशा इश्वर की नजरों में आप शरुक्री रहते हैं अजिया दोसों और आपकी जुनकाल में इतने बड़े मोखिये आ गए हैं तो दोसों यही मोखिय को अगर आप मिश्ट कर देंगी और दोसों जाने अन जाने में अगर आप इन फैदे को नहीं लेपाएंगे तो दोसों आप बहुत ही फस्ता आएंगे जे दोसों इसलिए आप वीडियो को अं कमन शच्चै इरद भावशे जैब भुलीनात हरहर महादेव जरुरी लखिएगा दोसों देवों के देव महादेव का शिव मशिरबाद आप शिवी को परापद होगा और यहीं महादेव का शिवाद आप शिवी की जुनकाल में शदे वर्ष जेंगे जियां दोसों, तो आई दोसों आप शबी को बताते हैं, कि कल शे आप शबी के जुनकाल में खुश्यों की नए उड़ान आने वाली है, जियां दोसों एक परकाश्य के हैं, तो दोसों आप शबी के जुनकाल की एक नए इस्तिति शुरू होने वाली है, एक नया अध्याज खुलने वाले हैं। रात चोगनी तरकी करने वाले हैं। जय दोस्तों कि दोस्तों हम आप शुब को बिदा दें कि कल शेया आपको अपने बागी का पूरा पूरा शयोग बिलने वाले हैं। यश्मी घ्राओ की सती आपके ही पक्ष में होने वाली है। जिया दोसों कल से आप जो भी कार्यों में अपना हाथ को लगाएंगे, दोसों वह कार्य आपका शबल हो जाएगा, जिया दोसों उनमें कोई भी अर्चने नहीं आने वाली है, तो दोसों शाक्षा देवों की दिव महादेव आपके शाथ है, जिया दोसों कल से आप शिवी क जुनकाल में नई दौर की शुरुआत होने वाली है बहुत लोग एशी बेरुजगार है जे दोस्तों जो लोग नोक्री की तलाश कर रहे थी उन शभी को कल से अपने जुनकाल में नई खुशिया मिलने वाली है नोक्री की जो चाहा रखते थी उन शभी को मन चाहा नोक्री म तरक की आपशिवी की काम्याभी को देखकर वो अपने मन में यह पास जरूर ही सोचेंगी कि इनकी किश्व में आखिर एशी के से चमक शकती है क्या इनको कोई जादोई छड़ी मिल गई है जिया दोसों वो बहुत एशी सोचेंगे और बहुत लोग कहेंगे कि वहाँ कादवार खुलने वाले हैं जिया दोसों शादेशा दोसों हम आप शुग बदा दें कि कल से जो भी जातक अपने जुनकाल में आर्थिक शमश्याओं से बहुत यदा परिशान थे जिनके जुनकाल में पेशों की बहुती शमश्याएं चल रहे थी जो लोग पेशों के लि जडशे ही खत्म होने वाली है बगवान भूलेनात के शिमश्याओं से जो आपके कुंडले में एक केदार नाम का योग कर निर्वान हुआ है दोसों यकीन मानिए ये आपके जुनकाल में इतनी बड़े चमतकार करने वाले हैं एशी आपके किश्मत बदलने वाले हैं ये खुद आप अपनी आँखों पर यकिन नहीं करेंगे जिया दोसों लेकिन दोसों हम आप शिय को बदा दें कि घर और परिवार का महौल ये शिमी बहुत अच्छा रहने वाले हैं जिया दोसों और ये शिमी आपको अपने जुनकाल में कुछ महत्पुन बातों का ध्यान र आप शिमी के जुनकाल में आने वाली है तो दोसों ये शिमी में आप शिमी के जुनकाल में वो भी परबल होने वाले हैं वो भी आपको छती पहुचाने की कोशि करेंगे क्योंकि दोसों वो हमेशा ही आपके खुश्यों से जलती आ रहे हैं कभी भी उन्हें आपके खुश बरदाश नहीं होती और दोस्तों कल शी आप शिवी की जुनकाल में इतनी बड़ी खुश्वरी आ रही है कि दोस्तों वो देख कर ही जलते रह जाएंगे जिया दोस्तों और आपके उपर घात करने का भी प्रयाश करेंगी तो दोस्तों युशी में आपको क्या करना है कि जुनाएं आप बना रहे हैं दोस्तों उन्हें जुनाओं को शफल होने के बाद ही दोस्तों किशी और को जनकाली देजीगा शादिशा दोस्तों हम आप शिवी को बिदा दें कि जहां पर भी जाईएगा दोस्तों अपने शत्रुशी आपको बशावधान रेना है किशी प आपijk शिवे को बता दें कि कर शी आपकी भी को अपनी जुनकाल में कुछ महत्पून बातों का भी ध्यान रखना होगा जैसे कि दोस्तों आपको अपनी जुनकाल में जो भी आप रुपए पेशे धन्ह को औरचित करने वाले हैं जो भी आपको कहीं पर खुशकवरी मिलने वाली है, जो भी शफलता है आपको कल से मिलने वाली है, दोस्तों उनमें से कुछ परशेंट आप गरीबों में दान धर में जरूर ही दीजिएगा, दोस्तों इशा करने शे इश्वर महादेव शदेवी आफशे परशन रहेंगी, दोस्तों जो भी शेंकर जो भी बदाएं आने वाले श्वर में आपको मिलेंगी, दोस्तों श्वर महादेव उने हर लेंगी, दोस्तों हमेशा आपके जुनकाल में खुश्या है खुश्या है रहने वाली है, जे दोस्तों इन बातों का आपको खास ध्यान कल से रखने शादिशा दूस्तों हम आप शिबी को रदाłęदें कि कल शिया आप शिबी के जुनकाल में जो भी प्रेयम शिबंद की शिमशाई थी वे शिमशाई भी शिमात होने वाली है जे दूस्तों आप शिबी को बिदा दें कि आपके घर के म Aphal में इतनी अच्छी स्थती बनने वाली है कि घर के शबी लोग आप शबी का स्रिपोर्ट करने वाले है बारिवारिक जीवन बहुत ये अच्छा रहने वाले है जे दोसों शादिशाद दोसों हम आप शुब बिदा दें की जो भी आपस में मनमुठाव थे वो मनमुठाव खत्म होने का शमे है और दोसों बहुत शमे से जो आपके शमेशियां चल रही थी जो शुब बिदा शुब बिदा दोसों उनमें भी अब शुदार होना शुरू हो जाएगा शाक्चात महादिव का शिरबाद आप शुब की जुनकाल में आए है दोसों आपको बहुत अच्छे शुदार अब देखने को मिलेंगी परेंदो दोसों हम आप शुब को उदा दें कि आपको अपने खान पान पर ध्यान रखना बेहद यावशक है अपने शुब शुब के प्रतियाप शजग रहीएगा दोसों अपने जुवनकाल में आप वयाम और मेडिटेशन पर भी आपको ध्यान देना है इस बात का आप खास ध्यान रखें इश्ग प्रांदी दोस्तों हम आप शुब को विदा दें कि कल से जो केदार नाम का शुब योग का आप शुब के जुनकाल में निर्मान होने वाली है इसे दोस्तों आप शुब के जुनकाल में शमाज में आपका मान शमान शब से ज़दा बढ़ने वाले है जो भी आप कारी करने वाले है उनमें जो भी शबलताई मिलने वाली है उनमें दोस्तों आपको बहुती बड़ा शमान मिलेगा दोस्तों आपके कारियों की तारिफ कल्ची होने वाली है शमाज में आपकी एक अलग ही छवी बनने वाली है जो भी लोग पिछले कईश में से बहुती दुखी जीवन जी रही थे उन शबी के जुनकाल में कल शेहन सिल जीवन और बहुती शुखी जीवन होने वाले हैं जी है दोस्तों यानि कि दोस्तों आपको हर शुखों को देखते विए उन्हें शेह कर चलना होगा दोस्तों हर बातों को खिशी और को आप नहीं बताएंगे इस आपको करना होगा जिये दोस्व, इश्क के उपरांधी दोस्व, कल से आप शुवी का शुभाव बहुत यह अच्छा होने वाले हैं जिये दोस्व, जो भी आपके शुभाव में चिर्चिरापन था जो भी पिछले कईश में से आप किशी कारी को लेकर बहुत यदा परिशानियों को महशुश कर रहे थे तो दोस्वों कल से आप शिवी के जुनकाल में बहुत यच्छा परिवर्तन आने वाले हैं जिए दोसों, शादिशा दोसों हम आप शुक बदा दें कि कल से आप अपने बुद्धी और विवेक्ट से अपने जुनकाल में शबी कारियों में शुबलताओं को पराप्त करेंगे जो भी चोटी मोटी बदाएं आप शुबी के जुनकाल में आएंगे, दोसों उन से आप आशानियों शे उभर लेंगे जिए दोसों, शादिशा दोसों हम आप शुक बदा दें कि कल से आप शुबी के जुनकाल में माता पिता का सबसे आशिरवाद मिलीगा दोसों उन्हें के आशिरवात से आफ शुवे की जुनकाल में आप शुक्ष उगदाओं की और आके बढ़ेंगे लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को विदा दे की शमी के शाथ आप शिवी को अपना भी श्वास का ध्यान रखना है अपने मादा पिता का भी श्वास का ध्यान रखना है और दोस्तों आपको क्या करना है कि दोस्तों जब भी एशे योग किशी भी जातक की जुनकाल में बनते तो दोस्तों वह इंशान कोई आम इंशान नहीं होता है जिया दोस्तों वह इंशान का किश्मत बहुती परवल होता है उनका कर्म बहुती परवल होता है दोस्तों उन्हीं के जुनकाल में एशे युगों का निर्मान होता है तो दोस्तों एशे में आपको अपनी जुनकाल मे कौन शे महत्पुन बातों का दियान दखना है ताके दोस्तों कोई भी गलती आपको भूल कर भी ना हो जिया दोस्तों शबसे पहले दोस्तों आप शबी को बिदा दे कि आप भूल कर भी किशी भी व्यक्ति को आप शब्द बिल्कुल ही ना बोले जिहां दोसों किशी के भी परती दोसों आप अपने अंदर बुरा ख्याल बिल्कुल ही ना लाएं दोस्तों इश्वर इन्षे बिल्कुल ही परशन नहीं होते हैं इसलिए दोस्तों आपको हमेशा शवी के परती शकारतमक बिचार लाने हैं जिहां दोस्तों जो भी आपके बुरे सोचते हैं दोस्तों उनका विनास निसीत है जिहां दोस्तों इस बात को आपको याद रखना है क्योंकि दोस्तों आप शिवी को बता दें कि कर्म फलदाता बेठे हैं आपके रक्षा करने के लिए और जो आपके शाद बुरा कर रहे है उनको दंड देने के लिए बेटे हैं इसलिए दोसों आपको वश अपने जुनकाल में अच्छे कर्म करते हैं। शादिशा दोस्तों हम आप शिवी को बता दिन कि कल से आप शिवी को अपने जुनकाल में कुछ उपायों को भी करना चाहिए दोस्तों कहा जाता है कि जो भी हमारे प्राचिनकाल है दोस्तों उनमें शबी देविदताओं को साक्षात लोग दर्शन पाते थे लेकिन दोस्तों यहाँ पर लोग शाक्षात धर्शन नहीं पाते ही कि दोस्तों यह कल्यूग आ गया है लेकिन दोस्तों अभी भी प्राचिनकाल के एशे उपाय है जो व्यक्ति के लिए सबसे ज़्यदा कारेखर शिद होते हैं शाक्षात उन्हें इश्वर का आभाज कराते हैं इसलिए दोस्तों बहुत शारेशे उपाय हैं जोने लोग अगर करते हैं शच्चे दिल शच्चे शरधाशे करते हैं तो उनके जुनकाल में बहुती लाब मिलते हैं और दोसों जब गरहों की इस्तिती शही हो और शही समय पर शही उपाय को व्यक्ति कर देता है तो दोसों उनका लाब शोगने में बढ़ते हैं यानि कि शोने पेशुहगा वाला इस्तिती उनके जूनकाल में आते हैं जिया दोसों इसलिए दोसों कल शे आपको अपने इस्ति इस्तिती यश्मी बहुत इच्छे, बन चुके हैं, लेकिद दोस्टूं, achievements अप शिव गुबता दें, कि राहु केटू का जो, इस्तिती होता है, दोस्वों वे कभी वेक्ति, को शुप फल नहीं देते हैं, जे दोस्टूं, इसलिए दोस्टूं, हम आप शिव को बता दें कि इन शिव बचने के लिए आपको अपने जुनकाल में कौन से शिव पाय को करना चाहिए ताकि दोस्तों आने वाले शिव में आपको कभी भी इनका अशिव परभाव ना मिले जहें दोस्तों इसकी लिए आपको क्या करना है तो दोसों आपको कल से अपने जुनकाल में एक मोर पंखो रखना है जिन दोसों और उश्मन मोर पंखो आपको रखना है और दोसों जब भी आप उश्मोर पंखो रखें उश्य पर दोसों ओम नमश शिवाय का जाप आपको 108 पर करना है जिन दोसों शाथ ही शाथ उश्मोर मोर्पन को गंगाजल से अवष्टरित करके अपने पूज अस्थान में रख दे धन वृद्विद्धी और शुक वृद्दी होंगी जो भी दोस्थों, गरहों के अशुप परभाव है जो अशुप गरह है उनका परभाव कम होंगी तो दोसों, इशुपाय का ध्यान, कल से आपको अपने ज्ञुनकाल में एक खास्तोर पर रखना ही है जिहें दोसों, साधे शाह, दोसों, आप शिवी को बिता दें कि आपको क्या करना है, कि जब भी आपके दुश्मन आप शिवी को प्रिशान करते हैं जब भी बहुत शारेशी लोग आप शुबी को प्रिशान करते हैं तो दोसओं आपको एक बहुती महत पूर पाई करना है जे दोसओं सबसे पहले दोसओं आपको उन लोगों शे लड़ना नहीं है नहीं दोसओं उनके बारे में बुरा भला आपको सुष्चना है जे दोस्तों बश आपको क्या करना है कि उषके पेर के मिट्टी आपको उठा लेना है और दोस्तों चूले में जलती आग में उन्हें डाल देना है और दोस्तों बश आपको इतना करना है और दोस्तों इतना करतने के बाद आपको क्या करना है कि महाबली हर्मान जी के जो हर् करेंगे बिल्कुल ही आशिपल होंगे और शाक्षा संकर्ट मोचल हनुमां जी आप शबी की रख्चा करेंगे जिया दोसों यह बहुत महत पुन पाय है जो फहाइए जो कि दोस्ञा ज़ियो पोई के जिनकाल में कोई नए कोई शत्रू है जियां दोसों इश्कल्यूग में शबी व्यक्तियों को लक्ष्मी के आउश्कता होती है जियां पर हर चीजों को पाने के लिए पेशे के आउश्कता होती है चाहे दोसों आप उन्हें जुनकाल के कोई भी शुक को लिले काड़ी बंगले पेशे की अगर आच आप चाहा रखते हैं दोसों आपको बता दें कि आपको मेहनत करना होता है लेकिन दोसों शरल उपाय करने से भी वक्ति के जुनकाल में उनके शारी लाव के दोवार खुल जब भी वक्ति को एशा पेशों की प्राप्ति नहीं होती है जो दोसों मेहनत करते हैं उन्हें बहुत शारी लोग एशे हैं जिने चोटे-चोटी पाय करने से भी उन्हें धनी की प्राप्ति होती है उनकी बिगड़े काम भी बन जाती है और उन्हें उनको पेशों की प्र जिए दोसु शुबा आठ बजी से पहले नहा लें, जाडू पुछा छुपा के रखें, पहली रोटी गाय वा भक्षियों के लिए बनाएं, रात को आकरी रोटी कुट्य के नाम ही निकालें, रशोई वा कमरी में जूठा बरतर ना रखें, तवा भी धोकर चुले पर रखे एक लोटा पानी रशोई घर में भर कर रखें, शुबा उड़ते ही, खुशुबुदार अगवरती जलाएं, और जोर से भगवान का नाम लें, जिससे शारे शुनले, जे दोसु पाठ करते शुमेही, खाना बनाएं, और मा की आरती उतारें, दोसु एशा अगर आप उप जुनकाल में आपको शुक, शांदी, शमिर्दी और घर में बरकत भी होंगी, दोसु इन उपाएं को आपको अपने जुनकाल में करना है, और दोसु खुश शे अपने जुनकाल को व्यतित करना है, जिया दोसु, फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक लिए आप शु शुबी का दिन शुब हो, मंगल मैं हो